हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ट्रांसमिशन ऑफ Electrical Power यानी विद्युत शक्ति पारेषण के बारे में पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने Electrical Power जनरेशन के बारे में पढ़ा था। यदि आपने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन पर जाकर देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम जानेंगे Electrical Power ट्रांसमिशन यानी विद्युत शक्ति पारेषण। विद्युत शक्ति को जनरेटिंग स्टेशन से उपभोक्ताओं तक पहुंचाना ही विद्युत का शक्ति पारेषण कहलाता है। अब हम Electric Supply System के बारे में जानेंगे। Electric Supply System वह सिस्टम है जिसके द्वारा विद्युत शक्ति को उत्पादन केंद्र से उपभोक्ता तक पहुंचाया जाता है। इसमें मुख्य तीन कारक होते हैं। पहला उत्पादन यानी जनरेटिंग स्टेशन, दूसरा ट्रांसमिशन नेटवर्क, तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क। प्रथम इसमें एक जनरेटिंग स्टेशन होता है जिसमें 11 केवी थ्री फेज एक अल्टरनेटर लगा हुआ होता है। प्रायः उत्पादन केंद्र में 3.3 केवी, 6.6 केवी या 11 केवी क्षमता के थ्री फेज अल्टरनेटर स्थापित किए जाते हैं। अल्टरनेटर द्वारा उत्पन्न विद्युत थ्री फेज शक्ति का एक अंश 11 केवी ऑब्लिक 440 वोल्ट स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के द्वारा उससे जुड़ी हुई आवासीय कॉलोनी को प्रदान किया जाता है। दूसरी ओर उत्पादित विद्युत शक्ति के मुख्य अंश को फीडर लाइन के द्वारा 11 केवी स्टेप अप ट्रांसफार्मर के द्वारा उच्च वोल्टेज प्राइमरी ट्रांसमिशन लाइन के द्वारा भेजा जाता है। यहाँ पर पावर को स्टेप अप किया जाता है, यानी कि 11 केवी को 132 केवी में स्टेप अप ट्रांसफार्मर के द्वारा पावर को स्टेप अप करते हैं, जिसे हम उच्च वोल्टेज प्राइमरी ट्रांसमिशन लाइन कहते हैं। फिर इसको 132 केवी से ग्रिड स्टेशन ले जाया जाता है, जिसे स्टेप डाउन करके 33 केवी में बदला जाता है, जिसे हम उच्च वोल्टेज सेकेंडरी ट्रांसमिशन लाइन कहते हैं। फिर इसको 33 केवी ऑब्लिक 11 केवी सब स्टेशन तक पहुंचाया जाता है, जिसे हम प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन 11 केवी कहते हैं। फिर सब स्टेशन के जरिए 11 केवी 440 वोल्ट स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, जिसे डिस्ट्रीब्यूशन स्टेशन कहते हैं, जिसे सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन 440 वोल्ट कहा जाता है। इसके बाद स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यानी डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर के जरिए डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से उपभोक्ता तक जो लाइन ली जाती है उसे हम सर्विस लाइन कहते हैं। यहाँ पर हमें फोर वायर देखने को मिलते हैं, L one, L two, L three और न्यूट्रल। एक बार फिर से हम देखते हैं, यहाँ पर पावर जनरेशन में 11 केवी पावर जनरेट होता है, जिसे हम फीडर के माध्यम से 11 केवी 132 केवी में स्टेप अप करते हैं और इसको हम ग्रिड स्टेशन तक ले जाते हैं। यहाँ पर 132 केवी पावर ट्रांसमिट होता है, जिसे हम उच्च वोल्टेज प्राइमरी ट्रांसमिशन लाइन कहते हैं। ग्रिड स्टेशन में 132 केवी पावर को 33 केवी ग्रिड स्टेशन में हम इसको स्टेप डाउन करते हैं, जिसे हम यहाँ पर 33 केवी सब स्टेशन को देते हैं। जिस इसको हम 33 केवी लाइन को हम उच्च वोल्टेज सेकेंडरी ट्रांसमिशन कहते हैं। सब स्टेशन में हमें 33 केवी मिलता है, जिसे हम स्टेप डाउन करके 11 केवी बनाते हैं, जिसे हम यहाँ पर हमें 11 केवी मिलता है, जिसे हम प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन यानी 11 केवी कहा जाता है। 11 केवी को हम डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में ले जाते हैं, जहां पर हमें 11 केवी ऑब्लिक 440 वोल्ट, यहां पर हमें 440 वोल्ट मिलता है। ये सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन कहलाती है। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से उपभोक्ता तक जो लाइन आती है, यानी कि हम कह सकते हैं कि ट्रांसफार्मर से जो हमारे मीटर तक लाइन आती है, चाहे वो अंडरग्राउंड हो या ओवरहेड हो, इसे हम सर्विस लाइन कहते हैं। इसको अच्छे से समझना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इसमें से बहुत से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। यह Electric Supply System का एक ब्लॉक डायग्राम है। ये परीक्षा में हमेशा पूछा जाता है, या ईडी में या फिर थ्योरी के एग्जाम में इसके आने के चांस अधिक होते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है कि जनरेटिंग स्टेशन में कितने केवी पावर की, एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है कि जनरेटिंग स्टेशन में कितना पावर जनरेट किया जाता है, तो हमारा आंसर होगा 3.3 केवी, 6.6 केवी या 11 केवी। एग्जाम में पूछा जाता है कि ट्रांसमिशन नेटवर्क किसे कहते हैं, तो हमें पता है कि उच्च दो या दो प्रकार का होता है। एक उच्च वोल्टेज प्राइमरी ट्रांसमिशन लाइन जो 132 पर ट्रांसमिट करते हैं, दूसरा होता है उच्च वोल्टेज सेकेंडरी ट्रांसमिशन, ये 33 केवी पर ट्रांसमिट होता है। पूछा जाता है कि डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क किसे कहते हैं, तो ये सब स्टेशन और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर तक जो लाइन आती है उसे हम डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कहते हैं। सर्विस लाइन का भी पूछा जाता है कि सर्विस लाइन किसे कहते हैं, तो जो लाइन डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर तक से हमारे तक यानी उपभोक्ता तक जो लाइन आती है वह फोर वायर या थ्री वायर में भी हो सकती है, इसे हम सर्विस लाइन कहते हैं।